एक तरफ जहां राफा के भीतर इस्राइली सेना पर हमास दनादन गोले बरसा रहा है वही दूसरी तरफ उत्री इस्राइल धीरे धीरे हिजबुला के साथ जंग की ओर बढ़ रहा है क्योंकि लेबनान बौर्डर से सटी इस्राइली चौकियों पर हिजबुला एक के बाद एक बड़े बड़े हमले कर रहा है और इन हमलों के बीच इस्राइली फॉज उत्री बौर्डर पर बुरी तरहा से उलच चुकी है और इन हमलों के बीच एक बार फिर से हिजबुला ने आईडियाफ को दहला कर रख दिया है 21 मई 2024 को हिजबुला ने लेबनान बॉर्डर से लगी इसराइली सेना की कई सैने चौकियों पर बंबारी की है हिजबुला का कहना है कि उसके लड़ाकों ने आलमाजर पोजिशन पर कोले बारूच से हमला किया इसके अलावा कैरेंटिना हिल में तो इसराइली सेना के जमावडे पर बड़ा हमला किया गया है हिजबुल्ला का दावा है कि उसने कबजे वाले शीबा फार्म्स में रुविसत अलकरान पर गाइड़ेड मिसाइले भी दागी है बड़ी बात यह है कि इस हमले में पहले हिजबुल्ला ने अल रहेब साइट पर रॉकेट और गोला बारू दागा था हिजबुल्ला के इन हमलों को लेकर लेबनानी मीडिया अलमयादीन ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि दो बच कर तीस मिनट पर हिजबुल्ला ने अल रहेब सेने अड़े पर रॉकेट और गोला बारू दागना शुरू कर दिया था इस से पहले दोपहर एक बजे रुचत अलकरान में आईडियाफ पर गाइड़ेड मिसाईल एदागी गई और इसके बाद दोपहर करीब तीन बच कर पांच मिनट पर अलराहेब सेनने अड़े के पास इसराइली सेना के जमावडे पर फिर से हमला किया गया और इस हमले के बाद शाम करीब चार बजे हिजबुला ने मलीखिया सेनने अड़े पर भी हमला किया है और इसके पैतालिस मिनट बाद यानि चार बज कर पचास मिनट पर अलमारेज सेनने अड़े पर हिजबुला के लड़ाकों ने ताबर तोड हमले कर दिये और शाम पाँच बजे जिब्दीन बैरिक पर हमला होता है और उसके ठीक 20 मिनट बाद कैरेंटीना हिल पर हिजबुला के गोले बारूद बरसने लगते है वहीं हिजबुला का ये भी कहना है कि उसने आल रहेप सेनने अड़े पर रोकेट और गोला बारूद दागा है हिजबुला के मताबिक उसने ये ओपरेशन आधी रात करीब 2 बज कर 30 मिनट पर किया है हिजबुला ने दावा किया कि पहले उसने इसराइली सेना के जवानों पर करीब से निगरानी रखी और जैसे ही उनकी आवाजा ही शुरू हुई वैसे ही उनके उपर रोकेट हमला कर दिया गया आपको बता दे कि हिजबुला ने रमीम और जिब्दीन बैरिक और अल राहेप सेनने अड़े पर हमले का वीडियो जारी किया है हिजबुला के इस वीडियो में साफ दिख रहा है कि कैसे एक रोकेट बॉर्डर पार करते हुए पहाड़ियों पर बनी एक बिल्डिंग पर जा गिरता है और फिर उसमें एक बहुत बड़ा धमाका होता है लेकिन इस सब के बीच इसराइल के मिलिटरी विशेशग्य एलन बेंड डेविट का कहना है कि हिजबुला अब अपने ड्रोन्स में एक रेडार सिगनेचर इस्तेमाल कर रहा है जो इसराइल के स्वान ड्रोन जैसा है जिसकी वज़ा से इन्हें इंटरसेप्ट कर पाना बेहद मुश्किल हो रहा है पाना बेहद मुश्किल हो रहा है